नमस्कार दोस्तों, मैं आपके समक्ष आज दिगंत किताब को पढ़ाने के लिए उपस्थित हूँ। ये मेरा वीडियो आपकी कक्षा के लिए हिंदी विषय को लेकर बनाया जा रहा है। मैंने पहले आपसे वादा किया था कि मैं हिंदी भी पढ़ाऊँगा और उसी वादे को निभाने के लिए मैं आज से आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, जिसमें हिंदी भाषा, हिंदी विषय के सभी पाठों को पढ़ाया जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि जैसे आपने मेरे अंग्रेजी वाले विषय को पसंद किया, उसी तरह से इसको भी पसंद करेंगे, व्यू करेंगे। तो इसी उम्मीद के साथ हम लोग सीधे बिना वक्त बर्बाद किए हुए विषय वस्तु पर आते हैं। तो किताब का नाम है दिगंत भाग एक, कक्षा ग्यारह। कक्षा ग्यारह, दिगंत भाग एक। ओके, दिगंत भाग एक। Then we will come here. First of all we will see here. सबसे पहले हम लोग यहाँ देखेंगे अनुक्रमणी, ये पाठ सूची है। अनुक्रमणी पाठ सूची, इसमें हम लोग देखेंगे सबसे पहले दिया गया है गद्य खंड, जिसमें सबसे पहला पाठ है पूस की रात, जो महान कथाकार प्रेमचंद के द्वारा लिखित है। ठीक है, और यहाँ से स्टार्ट होकर के, शुरू होकर के यह पहुँचता है गांव के बच्चों की शिक्षा, कृष्ण कुमार के द्वारा लिखित। उसके बाद हम लोग देखते हैं काव्यखंड। काव्यखंड में पहली कविता जो पद है वो है विद्यापति रचित। उसके बाद हम लोग अंत में इसमें देखते हैं मातृभूमि, ये मातृभूमि अरुण कमल द्वारा रचित। और उसके बाद हम लोग सीधे आते हैं यहाँ पर जो ये लिखा है, पूरे पेज में यह एक लाइन लिखा हुआ है, गद्य जीवन संग्राम की भाषा है निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इनका यह विचार है गद्य के विषय में। तो साहित्य जो है, भाषा दो प्रकार की होती है, गद्य एवं पद्य। वो लिखित, मौखिक दूसरा प्रकार, और ये है गद्य एवं पद्य। तो गद्य क्या है? तो जीवन संग्राम की भाषा है। गद्य में व्यक्ति, मनुष्य जो अपने जीवन में संग्राम करता है। संग्राम मतलब व्यक्ति व्यक्ति से युद्ध ही नहीं, बल्कि व्यक्ति के जीवन में भिन्न भिन्न प्रकार की परिस्थितियाँ होती हैं, भिन्न भिन्न प्रकार की समस्याएं होती हैं। व्यक्ति उन समस्याओं से जूझता है, उनका समाधान ढूंढने की कोशिश करता है, ताकि उसका जीवन सुंदर और समाजोपयोगी हो सके।
इस पर, इस प्रकार से व्यक्ति संघर्ष करता है, संघर्ष करता है अपने जीवन की समस्याओं का समाधान करने के लिए। तो निराला ने बोला कि गद्य का अर्थ ही है कि उसमें जीवन संग्राम की अभिव्यक्ति होनी चाहिए। भाषा अगर कुछ कहने का माध्यम है तो जीवन संग्राम को ही अभिव्यक्त करना भाषा का उद्देश्य है। ये गद्य के विषय में महान साहित्यकार सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का विचार है। इसके बाद हम लोग आते हैं प्रेमचंद। प्रेमचंद जी के विषय में हम लोग बात करेंगे अब। तो प्रेमचंद के विषय में क्या बात करना है, वो ये कि जो आपकी पुस्तक में छपा है इसको समझना चाहिए। मेरे दोस्तों, मैं आपको साफ-साफ बताऊं कि बहुत बड़ी-बड़ी बातें बनाने से बहुत अच्छा नंबर एग्जाम में आ जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको जो भी आपकी पाठ्यपुस्तक में लिखा है उसे याद करना है, उसे समझना है। सही मायने में उसका अर्थ क्या है, उसका जीवन में महत्व क्या है, उपयोगिता क्या है। अगर इन बातों को आप समझ पाए तो मेरे दोस्त, मैं आपको आश्वासन देता हूँ कि आपको अंक आने में कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। ज़रूरत इस बात की है कि आप दिए गए तथ्यों को समझें, उन्हें याद करें। तो ये प्रेमचंद के विषय में हम लोग स्टार्ट करते हैं कि ये 31 जुलाई 1880 जन्म हुआ, निधन उनका हुआ 8 अक्टूबर 1936। जन्म स्थान कहाँ है तो ग्राम का नाम लमही, याद करेंगे। प्रेमचंद के ग्राम का नाम है लमही, वाराणसी में है, जो उत्तर प्रदेश में है। मूल नाम उनका था धनपत राय, ये प्रेमचंद उनका साहित्यिक नाम है, साहित्यिक नाम है। असल में उनका नाम था धनपत राय। आरंभिक लेखन नवाब राय के नाम से किया और शुरू में जब वे लेखक बने तो उन्होंने अपना नाम रखा था नवाब राय। ठीक है। आनंदी देवी एवं मुंशी अजायब राय इनके माता-पिता थे। शिक्षा इनकी हुई 1910 में इंटर किए, 1919 में बीए। वृत्ति, वृत्ति मतलब पेशा, इन्होंने रोजी रोटी के लिए कौन-कौन से कार्य किए इसकी यहाँ सूची है। तो प्राइवेट ट्यूशन किया इन्होंने, अध्यापकी की, पढ़ाई लिखाई की, प्रोफेसरी किए, अध्यापक बने, अध्यापक पढ़ाए, जिला बोर्ड की सब इंस्पेक्टरी, जालियांवाला बाग हत्याकांड और असहयोग आंदोलन छिड़ने पर सरकारी नौकरी छोड़ी।
संपादन, इन्होंने कुछ पुस्तकों का संपादन भी किया। तो संपादन करने जिन किताबों का इन्होंने किया उसका नाम है मर्यादा, माधुरी, जागरण, हंस। प्रमुख कृतियाँ ये प्रेमचंद के लिखे हुए साहित्य हैं। इनका नाम है सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, कायाकल्प, निर्मला, गबन, कर्मभूमि, गोदान मौलिक उपन्यास हैं। लगभग 300 कहानियाँ मानसरोवर आठ खंड में है। अनेक निबंध, लेख, टिप्पणियाँ आदि विविध प्रसंग तीन खंड में संकलित हैं। अनेक अनुवाद भी इन्होंने किए। तो मेरे दोस्तों, आपको ये याद करना चाहिए, प्रेमचंद की लिखी हुई पुस्तकें, उनके कार्य यहाँ पर आपको हैं। ये याद करना इसलिए भी ज़रूरी है कि आगे के समय में आप जब भी कभी भी प्रतियोगी परीक्षाओं में भी जाएंगे तो इनमें से कुछ न कुछ आता ही है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। प्रेमचंद के लिखे इन पुस्तकों का नाम आपको याद होना चाहिए। आफ्टर that, उसके बाद हम लोग देखते हैं हिंदी के महान कथाकार प्रेमचंद अब विश्व साहित्य की विभूति बन चुके हैं। भारतीय स्वाधीनता के बाद समय के गुजरने के साथ साथ उनकी प्रसिद्धि देश काल की सीमाओं का अतिक्रमण करती हुई वैश्विक रूप ग्रहण कर चुकी है। अब प्रेमचंद देश काल की सीमाओं को पार कर चुके हैं। अब वे सिर्फ उत्तर प्रदेश, वाराणसी या भारत के ही नहीं जाने जाते, बल्कि अब उन्हें पूरे विश्व के लोग पहचानते हैं। एक साहित्यिक व्यक्तित्व के रूप में प्रेमचंद के साहित्य को पूरे विश्व ने मान्यता दी है। प्रेमचंद बहुत गहरे विशिष्ट बहुत गहरे विशिष्ट रूप में भारतीय नवजागरण एवं राष्ट्रीय आंदोलन की उपज और अभिव्यक्ति थे। ये विशिष्ट रूप से भारतीय नवजागरण भारतीय नवजागरण हुआ। ये अंग्रेज़ों के खिलाफ जो आंदोलन चला उसे लोग भारतीय नवजागरण के नाम से भी जानते हैं कि भारत के अंदर आज़ादी की मांग उठी, लोगों में आत्मचेतना आई, लोग अपने आप को आज़ाद महसूस करने लगे, एक व्यक्ति के रूप में सोचने लगे, एक स्वतंत्र विचार उनके ऊपर हावी होने लगा। तो इस इस परिस्थिति को, इस धारा को हम लोग बोलते हैं नवजागरण की धारा। तो ये प्रेमचंद ने, प्रेमचंद जैसे बहुत सारे साहित्यकार, उनमें से प्रेमचंद भी एक, इन्होंने नवजागरण को, मतलब इंसान अपने अस्तित्व को पहचानना शुरू किया, इसे हम लोग नवजागरण के रूप में मानते हैं। कुछ असंभव है, सरकार बदल नहीं सकती है, विदेशी यहाँ से जा नहीं सकते हैं, यह सोच अगर है तो समझिए कि आप जागृत नहीं हैं। अगर आप समझ रहे हैं कि आप अपनी परिस्थिति को बदल सकते हैं, अपने भाग्य को संवार सकते हैं, जो आपके जीवन में अब तक नहीं है, जो आपने नहीं पाया है वह पा सकते हैं, तो समझिए कि आप जागरण का अनुभव कर रहे हैं, आप में जागृति है। तो प्रेमचंद गहरे रूप से ऐसे साहित्यों को, ऐसे विचारों को प्रेमचंद ने गहरे रूप से स्वीकार किया। इस प्रकार से उनको माना जाता है कि वह राष्ट्रीय आंदोलन की उपज और अभिव्यक्ति थे। राजनीतिक स्वाधीनता की परिणतियां शेष हैं और नवजागरण की समग्र चेतना का प्रसार अभी बाकी है। लेखक का विचार है कि अभी भी जो आदमी, जो व्यक्ति संपादित कर रहा है इस निबंध को प्रेमचंद के विषय में, उनका विचार है कि अभी भी जागरण पूर्ण रूप से समाज में नहीं आया है और स्वाधीनता के जो परिणाम हैं वो अभी भी पूर्ण रूप से दृष्टिगोचर नहीं हो रहे हैं, तो ये सब अभी होना बाकी है। राजनीति के साथ साथ समाज, संस्कृति, राष्ट्रीयता और मानववाद मानववाद के पैमाने पर अनेक तरह के रचनात्मक परिवर्तन प्रकट और प्रच्छन्न रूप में अभी जारी हैं। अभी भी इस देश में परिवर्तन हो रहे हैं, सांस्कृतिक स्तर पर, राष्ट्रीयता के अवसर पर, मानववाद के अवसर पर, रचनात्मकता के रूप में, मतलब ये सब क्रिएटिविटी, रचनात्मकता के रूप में किसी न किसी रूप में दिखाई पड़ रहे हैं। आज भी व्यक्ति अपनी सही पहचान के लिए संघर्षरत है और जब तक यह प्रक्रिया चल रही है, प्रेमचंद और उनका साहित्य हमारे लोकतंत्र के भविष्य के साथ भी प्रासंगिक और अर्थपूर्ण रीति से जुड़े हुए हैं। प्रेमचंद का साहित्य इन सभी मुद्दों को अपनी आवाज़ प्रदान करता है। हमारा लोकतंत्र अपनी सफलता और सिद्धि के लिए उनके साहित्य को अपनी प्रेरणा, कसौटी और पैमाने के रूप में ग्रहण कर सकता है। हमारा लोकतंत्र अपनी सफलता और सिद्धि के लिए प्रेमचंद के साहित्य को स्वीकार करके उनसे पैमाना, एक स्टैंडर्डाइजेशन, असल में लोकतंत्र क्या होना चाहिए इसके लिए एक पैमाना, एक तराजू, एक संतुलन, एक स्टैंडर्ड फॉर्म, फॉर्मेट, प्रारूप प्रेमचंद के साहित्य में मिलता है। बदले हुए और बदलते हुए समय की चेतना के साथ इनका साहित्य हमारे लोकतंत्र के लिए भी एक अनिवार्य पाठ है। तो क्या है इनका साहित्य? तो वो हमारे लोकतंत्र के लिए भी एक अनिवार्य पाठ है, एक लेसन है। इसके बगैर, प्रेमचंद को पढ़े बगैर आप अच्छा सही माने में लोकतंत्र के प्रहरी नहीं हो सकते। इनका रोल, इनकी भूमिका इसमें बहुत बड़ी है। प्रेमचंद ने हिंदी कथा साहित्य को मनोरंजन के स्तर से, मनोरंजन के स्तर से ऊपर उठाकर जीवन के सार्थक रूपों में जोड़ने का काम किया था।
प्रेमचंद ने क्या किया कि हिंदी कथा साहित्य को इन्होंने से केवल मनोरंजन तक सीमित नहीं रखा। ये आप देवकी नंदन खत्री का उपन्यास पढ़े होंगे, चंद्रकांता, उसमें आप देखिएगा मनोरंजन है पूरा पूरा रोमांटिसिज्म। प्रेमचंद का साहित्य वो नहीं है, वो यथार्थ की बात करता है, हकीकत की बात करता है, जो जीवन में सच्चाई है, जो समस्याओं का अंबार है, जो हमें जूझना पड़ता है। इंसान सिर्फ अच्छा ही नहीं होता, वह खराब भी होता है, बुराई भी उसमें होती है। इंसान सिर्फ ताकतवर ही नहीं होते, उनमें कमजोरी भी होती है। तो इन सब चीज़ों को लिखने की प्रकार लिखने की, की हिम्मत शो करना, दिखाना, ये क्या कहता है? ये कहता है कि आप यथार्थ को स्वीकार कर रहे हैं। सीधा आप ये बताइए कि मनुष्य बहुत अच्छा होता है, आदमी को सच बोलना चाहिए, मेहनत करना चाहिए, तो ये क्या है? ये रोमांटिक बातें हुई। सच्चाई यह है कि मनुष्य बेईमान भी होता है, वह चोरी भी करता है, वह झूठ भी बोलता है, वह ठगता भी है। तो इन गुणों को भी इंसान के अंदर दिखाना, इनका समाधान ढूंढना और इनके लिए ये सब करना ये ज़रूरी है कि आप प्रेमचंद के साहित्य को सुनें, उसे पढ़ें, समझें और जानें। इसको जानने से प्रेमचंद का साहित्य आपको इन समस्याओं को समझने में सहायता प्रदान करता है। इसलिए प्रेमचंद महान माने जाते हैं कि इनका लेखन यथार्थ पर आधारित है। ये सिर्फ जीवन के खुशनुमा रूपहले पहलू को ही नहीं दिखाते, बल्कि जीवन में जो बदनुमा दाग है, जीवन में जो धब्बे हैं, जीवन में जो दुख है, गम गम है, दर्द है, उसको भी आवाज़ प्रदान करना ये प्रेमचंद के साहित्य की खासियत है, ये इनकी खूबी है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बातें स्पष्ट हो गई होंगी। उस इस युग के जीवन समाज की समस्याओं, पराधीनता, जमींदारों, महाजनों और सरकारी अमलों द्वारा किसानों के शोषण, ये आपके समाज की परिस्थिति है कि आपका समाज क्या है। कहीं ना कहीं उस समय जिस समय प्रेमचंद का साहित्य था, जिस समय वो लिखते थे, जिस समय वो थे, जीवित थे, वो पराधीनता भारत की एक बहुत बड़ी समस्या थी, विदेशी शासन था, जमींदारों और महाजनों का यहाँ पर रूप था। वे आम आदमी को बहुत परेशानी का परेशानी से भरा हुआ जीवन प्रदान करते थे। और सरकारी अमलों, सरकारी जो स्टाफ्स होते हैं, नौकरी पेशा लोग, वे क्या करते थे? तो वे किसानों के शोषण करते थे। किसान जो खेती बाड़ी करने वाले लोग होते हैं, उनकी परेशानी आज भी भारत में है। तो किसानों का शोषण प्रेमचंद के समय में ही होता था, ऐसा नहीं वो आज भी होता है। आज भी आपने देखा कि आपकी, आपका जो वर्तमान ये गवर्नमेंट है, सरकार है, इन्होंने बहुत सारा कार्य किया है किसानों के हित में। आज किसानों को नकद पैसा भी भेजा जा रहा है उनके नाम पर, उनके खाते में। तो ये क्या है? कहीं ना कहीं किसानों की समस्या की स्वीकारोक्ति है। आज का समाज भी मानता है कि खेती बाड़ी खेती बाड़ी करने वाले लोग, उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, वे उनकी पास, उनके पास में असीम समस्याएँ हैं। सो निर्धनता भारत की बहुत बड़ी समस्या रही है। निर्धनता, गरीबी, अशिक्षा, अंधविश्वास, दहेज की कुप्रथा, स्त्रियों की पराधीनता, वृद्ध विवाह, बाल विवाह, विधवा समस्या, सांप्रदायिक वैमनस्य, जाति भेद, अस्पृश्यता और अनगिनत मध्यवर्गीय कुंठाएँ। मध्यवर्गीय कुंठाएँ भी होती हैं कि आदमी के में ता, में ताकत है नहीं, लेकिन आप अपने आप को बड़ा समझता है। तो मध्यवर्ग की कुंठा यही होती है कि जो उसके पास है नहीं वह उसका भी हकदार समझता है। वह दिखावा बहुत करता है और भीतर से स्थिति खराब रहती है, उतनी ताकत होती नहीं और हमें हवा मारना है कि चलिए मैं बहुत बड़ा तीस मार खान हूँ। तो ये जो डपोर शंखी ये स्वभाव होता है व्यक्ति का, इसे बोलते हैं ये मध्यवर्गीय कुंठाएँ। इन सारी परिस्थितियों और समस्याओं ने उन्हें कथा रचना के लिए प्रेरित किया। ये सारा कुछ उनका प्रेरणा स्रोत रहा है। ये बिंदु उनकी रचनाओं के आधार बिंदु रहे हैं, तत्व रहे हैं। उन्होंने अधीरता और बेचैनी से इन समस्याओं और जीवन के विविध पहलुओं को अपने साहित्य में चित्रित किया था। ये समस्याएँ विविध रूपों में आज भी हमारे साथ हैं। प्रेमचंद ने जिस समय लिखा उस समय तो ये समस्याएँ थी ही, आज भी ये समस्याएँ हैं। इसलिए प्रेमचंद आज भी उतने ही प्रासंगिक हैं। इसलिए प्रेमचंद का साहित्य आज भी उतना ही समीचीन, उतना ही प्रासंगिक, उतना ही उपयोगी है। प्रेमचंद का साहित्य, अब ये इसलिए ये पंक्तियाँ लिखनी यहाँ पर लिखी गई हैं कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि आज के ज़माने में प्रेमचंद का साहित्य कहाँ तक सही है, ये अर्थहीन है, बहुत सारे लोग ये कहते हैं। तो ये उन्हीं को जवाब है कि प्रेमचंद का साहित्य आज भी प्रासंगिक है उतना ही, क्योंकि उन्होंने जो समस्याओं को, जिन समस्याओं को आवाज़ दी, स्वरूप प्रदान किया, तो वो समस्याएँ आज भी समाज में कहीं ना कहीं यथावत मौजूद हैं। किसानों की समस्याएँ आज भी हैं, गरीबी आज भी है, और शिक्षा आज भी है, अंधविश्वास आज भी है। तो प्रेमचंद का साहित्य हमारे जातीय और सामाजिक जीवन का दर्पण है। प्रेमचंद का जो साहित्य है मेरे दोस्तों, वो जातीय और सामाजिक जीवन का दर्पण है। साहित्य समाज का दर्पण होता है, ये कहावत अगर है तो प्रेमचंद का साहित्य क्या है? वो जातीय बनावट जो समाज की है वो, और हमारा जो सामाजिक जीवन है उसको प्रतिबिंबित करता है।
वह हमारे संक्रमणशील समाज के अंतः संघर्षों, संक्रमणशील समाज का मतलब है समाज आगे की तरफ बढ़ रहा है, जहाँ है वहाँ नहीं है, उसमें संक्रमण हो रहा है, सुधार के लिए भी और भ्रष्टाचार के लिए भी। तो समाज जो है वो बदल रहा है, वो वैसा नहीं है, स्थिर नहीं है, संक्रमणशील समाज है कि अंतः संघर्षों, तो उसमें अंतः संघर्ष होते हैं, भिन्न भिन्न विचारधाराएं होती हैं, भिन्न भिन्न तरह की समस्याएं होती हैं। तो आपस में जो संघर्ष होते हैं विचारों के, व्यक्तियों के, जातियों के, उन सब में एक जिजीविषा का साक्ष्य भी है। प्रेमचंद का साहित्य या प्रेमचंद के पात्र सरेंडर नहीं बोलते, वो आत्मसमर्पण नहीं करते, बल्कि वो उनमें एक जिजीविषा नज़र आती है, वो जीने को बेचैन होते हैं, वो एक ज़िंदगी के तरफ, ज़िंदगी के पक्ष में निर्णय लेते हैं, वो आत्महत्या नहीं करते, वो कोई मनोरोगी नहीं होते, बल्कि वो उनमें एक जिजीविषा होती है कि समस्याएं हैं तो हैं, हम उनको एक आदर्शोन्मुख परिणति देंगे, उनका हम पॉजिटिव, धनात्मक, सकारात्मक समाधान ढूंढेंगे, हम जीत कर रहेंगे, जीत ही लेंगे बाजी, ये हमारी सोच होनी चाहिए। प्रेमचंद मुख्य रूप से किसानों के लेखक हैं, तो प्रेमचंद के विषय में ये बात स्पष्ट होनी चाहिए कि वो मूल रूप से क्या है, मुख्य रूप से किसानों के लेखक हैं। वो किसानों की समस्याओं को ही सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा आवाज़ प्रदान करते हैं। यहाँ प्रस्तुत कहानी पूस की रात, जो उनकी श्रेष्ठ कहानियों में शामिल की जाती है, एक छोटे किसान की ही कहानी है। हमारी जो वर्तमान कहानी है जो हम पढ़ने जा रहे हैं, पूस की रात, यह छोटे किसान की कहानी है। एक ओर वह व्यवस्था जिसमें रात दिन हाड़ गलाकर भी वह जाड़ों से बचने के लिए कंबल नहीं खरीद पाता। प्राकृतिक आपदा जाड़ा के रूप में इतनी ठंड पड़ती है पूस में कि ये व्यक्ति थर-थर कांपता है, रात बिताना गरीबों के लिए मुश्किल है, कंबल चाहिए तो कंबल चाहिए, उसके लिए पैसा चाहिए, तो वो व्यक्ति जो इसका हीरो है, इसका नाम हल्कू होगा, वो खरीद नहीं पाता है, उसके लिए पैसे की व्यवस्था करता है। दूसरी ओर पूस की वह कड़कड़ाती ठंड जिसका प्रतिकार करने के लिए उसके पास जरूरी सुविधा और साधन नहीं। इस तरह प्रकृति और मानवकृत व्यवस्था, मनुष्य के जीवन में दो तरह की व्यवस्थाएं हैं, समस्याएं एक तरफ से नहीं आती, मानवकृत भी होती हैं, मनुष्यों के द्वारा जनित भी समस्याएं होती हैं। आप जा रहे हो कहीं सड़क पर, कोई आदमी पिस्तौल लेकर के सामने आ जा आकर खड़ा हो जाए, बोले कि मैं आपको नहीं जाने दूंगा, पैसा आपके पॉकेट में जो है वो मैं छीन लूँगा, तो वह हुआ मानवकृत व्यवस्था। और प्राकृतिक व्यवस्था यह है कि आप जा रहे हो, वहाँ भूकंप आ गया तो रोड जो है सो अस्त व्यस्त हो गया, सड़कें तबाह हो गई, तो वो प्राकृतिक व्यवस्था। तो प्रकृति और मानवकृत दोनों तरह की समस्याओं से व्यक्ति जूझता है। यह निहत्था हल्कू पूस की ठिठुरती रात में खेत की रखवाली करने के लिए खेत की मड़ैया में, मड़ैया मतलब झोपड़ी, हट में जबड़ा के साथ, जबड़ा कुत्ते का नाम है, अपनी रात गुजारता है। उसका एक पालतू कुत्ता है, उसका नाम है जबड़ा। ठंड से बचने के लिए उसके पास मूक जानवर उसका कुत्ता जबड़ा है, जिसे वह अपनी देह से लगाकर वह ठंड का प्रतिकार करता है। प्रतिकार मतलब जवाब देता है, ठंड का मुकाबला करता है वह। कुत्ते को रात में ठंड लगने पर वह अपने शरीर से सटा लेता है। तो ये कहावत है ठंड से बचने के लिए देहाती कहावत है, प्रेमचंद को पढ़ा रहे हैं। तो ये कहा जा सकता है कि ठंडा से बचने के लिए दो तरीका है, रुइये न त दुइये। रुइये मतलब रुई से बना हुआ सामान, जैसे ये जो हम लोग जो जाड़ा के दिन में इस्तेमाल करते हैं वो सब, और नहीं तो दुइये, दुइये मतलब दो बदन, मतलब पति पत्नी अगर साथ हों तो ठंड नहीं लगती। तो यही है रुइये न त दुइये। तो ये व्यक्ति वहाँ पर, वहाँ पर कोई आदमी तो उसको नहीं मिला, तो वो वहाँ पर पति पत्नी नहीं है तो कुत्ता उसको मिला, तो उस कुत्ते को ही उसने सीने से लगा लिया जब ठंड उसको बहुत लगने लगी तो। लेकिन आफ्टर ऑल सबके बाद देखिए कोई कुत्ता भी जीव है, तो उसको, उसका जब उसके शरीर को उसने कस के पकड़ लिया, उसको सीने से लगा लिया, तो तब भी उसे गर्मी की का अनुभव हुआ। तो ये है कि आखिरकार कुत्ता भी तो जीव ही है। पर यह प्रतिकार अपनी परिणतियों में क्या सचमुच प्रतिकार सिद्ध हो पाता है? लेकिन क्या इससे उसकी ठंड की समस्या का समाधान हो पाता है? नील गायें रात में उसकी फसल चर जाती हैं। नील गायें रात में उसकी फसल चर जाती हैं। रात में ऐसा हुआ कि वह ठंड से दुबक करके अपनी मड़ई में सोया हुआ था, नील गायों का आक्रमण हुआ और उसकी फसल पूरी चट कर गई। वो सब वो ठंड के मारे निकला नहीं, अपने बीच बिछावन पर से बाहर नहीं आया। प्रेमचंद ने विशाल फलक पर इस कहानी की रचना की है। सुबह में जब उसकी पत्नी को पता चला, पत्नी बोली कि सारी फसल तो नीलगायें चर गई। तो प्रेमचंद का ये पात्र हल्कू ये इस बात से दुखी नहीं है उतना कि उसकी फसल बर्बाद हो गई, बल्कि इस बात से वो संतुष्ट है कि चलो अब आज से कम से कम खेत में सोने तो नहीं आना पड़ेगा। तो ये जो गरीबी है उससे कहीं बड़ी समस्या उसे उस समय लगी, ये प्राकृतिक समस्या, ठंड की समस्या। तो फिर ये हल्कू उस प्रकार से उसकी फसल बर्बाद हो जाती है और वो उसके अब अफसोस करने के बजाय वो कहीं ना कहीं खुशी महसूस करता है भीतर से कि अब इस ठंड में हमें खेत में सोने नहीं आना पड़ेगा। तो ये रही कहानी, ये हल्कू इसका पात्र और जबरा कुत्ता। तो मेरे दोस्तों, ये मैंने आपको आज से आरंभ किया ये वीडियो बनाना हिंदी विषय के लिए, और ये पहला आपको रहा। ये इसके बाद किताब पढ़ाएंगे जिसमें लाइन बाय लाइन पढ़ाएंगे, पंक्ति हर पंक्तियों की व्याख्या करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आज आपका मेरा वीडियो आपको पसंद आएगा और कैसा लगा प्लीज़ इसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, टिप्पणी करेंगे। आपके द्वारा की गई हर टिप्पणी मेरे लिए मार्गदर्शन होगा, सलाह के तौर पर मैं उसको लूँगा। तो आप प्लीज़ कमेंट करोगे और आपकी टिप्पणियों का मुझे इंतज़ार रहेगा। और आपने इसको देखा सुना, thank you for viewing, have a nice day. आपको मेरी शुभकामनाएं।